Hello friends, welcome to Kiran's cooking zone. Friends, आज की वीडियो में आप बनाना सीखेंगे mix Fruit Raita. बहुत ही healthy, tasty, easy, delicious and quick recipe है। इसे अगर आप गर्मियों के दिनों में फ्रीज में रखने के बाद ठंडा ठंडा सर्व करते हैं तो इसका टेस्ट बहुत अधिक बढ़ जाता है। तो चलिए देख लेते हैं इसे मैं झटपट कैसे बनाती हूँ। Mix Fruit Raita बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 1 कप फ्रेश दही। दही को मथकर स्मूथ कर लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप ध्यान रखें, दही हमें थोड़ी गाढ़ी ही लेनी है, पतली नहीं लेनी है। अगर आपके पास दही ज़्यादा पतली है तो इसके ऊपर के पानी को छन्नी की हेल्प से थोड़ा सा अलग कर लें, दही आपकी गाढ़ी हो जाएगी। अब देखिए ये स्मूथ हो गई है, इसे एक बड़े मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे। अब मैंने यहाँ पर कुछ फ्रूट्स लिए हैं। आधा कप लिया है अनारदाना, एक कटा केला। केले को बीच से कट करने के बाद इसको मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। एक मैंने यहाँ पर लिया है छोटे साइज़ का सेब, इसे भी छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। हाफ कप लिया है अंगूर, कुछ अंगूर मैंने साबुत रखे हैं, कुछ को मैंने बीच से कट कर लिया है। इसके अलावा कुछ मखाने जिसे मैंने पानी में सोख करके सॉफ्ट कर लिया है। अब इन सभी चीज़ों को वन बाय वन दही में डाल देंगे। फ्रेंड्स, फ्रूट्स आप अपने पसंद का कोई सा भी ले सकते हैं या फिर जो भी आपके घर में अवेलेबल हो उसे आप इसमें डाल सकते हैं। इसमें आप आम, पपीता, खरबूज, लीची, अमरूद भी डाल सकते हैं। बस आप ध्यान रखें इसमें आप तरबूज ना डालें क्योंकि तरबूज में बहुत ही अधिक पानी होता है। अगर हम इसे दही में डालेंगे तो तरबूज अपना पानी रिलीज़ कर देगा, जिससे रायता हमारा पतला हो जाएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ छोटा चम्मच काला नमक, हाफ छोटा चम्मच से थोड़ा सा कम डाल रही हूँ, यानी कि 2/3 चम्मच के करीब डाल रही हूँ सफ़ेद मिर्च का पाउडर। अगर आपके पास नहीं है तो काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। 2/3 चम्मच ही मैं इसमें डाल रही हूँ भुना पिसा जीरा और लास्ट में डाल रही हूँ 2 छोटा चम्मच चीनी। इन सभी को आपस में मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, तैयार है हमारा मिक्स फ्रूट का रायता, जो कि बहुत ही झटपट बन जाता है, बहुत हेल्दी recipe है। आप चाहें तो इसमें चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी recipe कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड्स को भी share करें और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। ये बिल्कुल फ्री है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टेस्टी मज़ेदार सी recipe के साथ। Till then bye bye, thank you for watching.